choco lava cake बनाने के लिए सबसे पहले हम चॉकलेट मेल्ट कर लेंगे। यहाँ पर हम लिए हैं सौ ग्राम डार्क चॉकलेट। आप इसकी जगह डेयरी मिल्क चॉकलेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चॉकलेट को हम डाल दिए पैन में। पैन में डाल दिए एक चौथाई कप दूध। एम एल में लगभग पचास एम एल होगा। गैस का फ्लेम लो पर कर देंगे। चॉकलेट को लगातार चलाते हुए मेल्ट कर लेंगे। आप देख सकते हैं चॉकलेट थोड़ा थोड़ा मेल्ट होने लगा है। पर चॉकलेट को लगातार चलाते हुए मेल्ट करना है। यदि आप चलाना छोड़ देंगे तो चॉकलेट नीचे से पकड़ लेगा। दोस्तों, चॉकलेट खाना किसको किसको पसंद है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं तो चॉकलेट की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, मुझे चॉकलेट खाना बहुत पसंद है। चॉकलेट जैसे जैसे मेल्ट हो रहा है मेरे मुंह में पानी आ रहा है। मेरा तो मन कर रहा है बस चम्मच उठाऊं चॉकलेट खाना शुरू कर दूं, पर नहीं खा सकती। अभी आपको पूरा वीडियो बनाकर दिखाना है। चॉकलेट को मेल्ट होते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं चॉकलेट बहुत अच्छे से मेल्ट हो गया है। ये चम्मच को भी कोट कर रहा है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। चॉकलेट को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। जब तक चॉकलेट ठंडा हो रहा है तब तक चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। चोको लावा केक बनाने के लिए यहाँ पर हम लिए हैं छः पैकेट ओरियो बिस्किट। बिस्किट को पैकेट से निकाल लेंगे। आप किसी और चॉकलेट बिस्किट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ओरियो बिस्किट से चोको लावा केक का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। एक बार मेरे कहने पे ज़रूर ट्राई करिएगा। सारे बिस्किट पैकेट से निकाल लिए हैं। अब हमें बिस्किट को ग्राइंड करना है। बिस्किट को ग्राइंड करने के लिए यहाँ पर हम लिए हैं मिक्सी का जार। मिक्सी के जार में बिस्किट को तोड़ करके डाल देंगे। सारे बिस्किट तोड़ करके मिक्सी के जार में डाल दिए हैं। यहाँ पर हम चीनी का इस्तेमाल नहीं किए हैं। आप चाहे तो दो चम्मच चीनी डाल करके बिस्किट के साथ में ग्राइंड कर लें। बिस्किट को अच्छे से ग्राइंड कर लिए हैं। आप देख सकते हैं बिस्किट का अच्छा सा पाउडर बन गया। हमें बैटर बनाने के लिए इसी तरह का पाउडर चाहिए। अब हम बिस्किट पाउडर को निकाल लेंगे बाउल में। बिस्किट के पाउडर को हम बाउल में निकाल लिए हैं। चोको लावा केक को सॉफ्ट और स्पंजी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर को बिस्किट पाउडर में अच्छे से मिला देंगे। केक का बैटर बनाने के लिए यहाँ पर हम लिए हैं आधा कप दूध। थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके हम केक के लिए अच्छा सा बैटर बना लेंगे। यहाँ पर हमें पूरा दूध एक साथ में नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके दूध डाल करके केक के लिए बहुत ही अच्छा सा बैटर बनाना है। ना बहुत ही गाढ़ा बनाना है, ना ही बहुत पतला। दोस्तों, चोको लावा केक बनाने में बहुत ही आसान होता है, खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। एक बार आप मेरे कहने पर ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। मेरी यह वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बैटर बनाने में आधा कप दूध पूरा लग गया है। हमें चोको लावा केक का बैटर इसी तरह से चाहिए, ना इससे गाढ़ा चाहिए ना ही इससे पतला चाहिए। बैटर को रख देते साइड में।
यहाँ पर हम लिए हैं छोटी छोटी तीन कटोरी। कटोरी में थोड़ा थोड़ा सा रिफाइंड तेल डाल करके अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। आपके पास जो भी छोटी बड़ी कटोरियाँ हों आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं चॉको लावा केक बनाने के लिए। तीनों कटोरियों को हम अच्छे से तेल लगाकर ग्रीस कर दिए हैं। अब हम कटोरी में डालेंगे केक का बैटर। पहले हम दो दो चम्मच बैटर डालेंगे। तीनों कटोरी में बैटर डाल दिए हैं। बैटर डालने के बाद कटोरियों को एक से दो बार टैप कर देंगे। टैप करने से जो भी एयर बबल्स होंगे निकल जाएंगे। अब हम डालेंगे जो मेल्ट करके चॉकलेट रखे थे उसको। यहाँ पर हम तीनों कटोरी में पहले एक एक चम्मच चॉकलेट डाल रहे हैं, फिर हमें कम लगेगा तो फिर हम दोबारा से डाल देंगे। तीनों कटोरियों में एक एक चम्मच चॉकलेट डाल दिए हैं। अभी हमें थोड़ा सा चॉकलेट कम लग रहा है, हम दोबारा से एक एक चम्मच चॉकलेट फिर से डाल रहे हैं। दोस्तों चॉकलेट की मात्रा आप थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर आप इतना चॉकलेट डालें ताकि जब हमारा लावा फटे तो भर भर के चॉकलेट निकले। चॉकलेट डालने के बाद हमें चॉकलेट को कवर करना है। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा आपको, चॉकलेट को हमें अच्छे से कवर करना है, ज़रा सा भी कहीं से दिखना नहीं चाहिए, नहीं तो हमारा लावा पकने से पहले फटने लगेगा तो हमारा केक अच्छा नहीं बनेगा और कच्चा ही रह जाएगा। हमने तीनों कटोरियों को अच्छे से कवर कर दिया है, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से कवर हो गया है। अब हमें कटोरियों को दो से तीन बार टैप करना है। टैप करने से जो भी एयर बबल्स होंगे वो निकल जाएंगे। तीनों कटोरियों को हम अच्छे से टैप कर दिए हैं। हमारा चॉको लावा केक बनने के लिए तैयार है। चलिए इसको बेक करते हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर कढ़ाई को पाँच मिनट के लिए ढककर प्रीहीट कर लिए हैं। लीड को हटा देंगे। कढ़ाई में सावधानी के साथ रखेंगे स्टैंड। स्टैंड के ऊपर रखेंगे प्लेट। प्लेट में तीनों कटोरियों को एक एक करके रख देंगे। तीनों कटोरियों को कढ़ाई में रख दिए। अब हम कढ़ाई को लीड से ढक देंगे। ढककर लो फ्लेम पर बीस से पच्चीस मिनट के लिए चॉको लावा केक को बेक होने देंगे। चॉको लावा केक को बेक होते हुए पच्चीस मिनट हो गए हैं। चलिए चेक कर लेते हैं हमारा केक बेक हुआ कि नहीं। लीड को हटा देंगे।
केक को चेक करने के लिए यहाँ पर हम लिए हैं टूथपिक। टूथपिक को इस तरह से केक के सेंटर में डालकर निकाले हैं। टूथपिक पूरी तरह से क्लीन है, इसमें ज़रा सा भी बैटर नहीं लगा, यानी कि हमारा केक अच्छे से बेक हो गया। हम गैस को बंद कर देंगे। केक को सावधानी के साथ बाहर निकाल लेंगे।
चॉको लावा केक को थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, फिर हम आपको कटोरी से निकाल कर दिखाते हैं कितना अच्छा चॉको लावा केक बनकर तैयार हुआ है।
कटोरी से चॉको लावा केक को बाहर निकाल लिए हैं। दोस्तों हम आपको काट कर दिखाते हैं कैसे चॉकलेट वाला लावा भर भर कर निकलता है। दोस्तों खाने में बहुत टेस्टी होता है, बनाने में बहुत आसान होता है। एक बार आप मेरे कहने पर ज़रूर ट्राई करें। मेरी यह वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.